फिर से मेरे बेटी को टारगेट किया गया है, फिर से मेरी बेटी का नाम और फोटो लगाकर गाना गाया गया है। तो मैं उस राजपूत समाज से पूछना चाहता हूं, जो लोग हथियार लेकर खेसारी को ढूंढ रहे थे, कहां हैं आप लोग अब?
Khesari Lal Yadav और पवन सिंह का विवाद छिपने से नहीं छिपता, क्योंकि दोनों ही भोजपुरी के बड़े कलाकार हैं और दोनों में आगे बढ़ने की होड़ भी बराबर लगी रहती है। आए दिन दोनों के गाने ही यूट्यूब पर ट्रेंड करते हैं, लेकिन दोनों के फैंस भी आपस में भिड़ते नजर आते हैं। इन दोनों का विवाद कहीं ना कहीं राजपूत और यादव समाज से भी जुड़ा हुआ है, जहां पर khesari lal yadav ने बीते दिनों आरोप भी लगाया था कि राजपूत समाज के लोग काफी समय से उनके परिवार को पर्सनली टारगेट कर रहे हैं। अब एक और वीडियो उनका सामने आ गया है जिसमें उन्होंने ये आरोप लगाया है कि राजपूत समाज का एक लड़का उनकी बेटी को टारगेट करके गाना बना रहा है, जहां उनकी बेटी की तस्वीर और नाम का इस्तेमाल किया गया है। पहले देखिए ये वीडियो जिसमें khesari lal yadav ने राजपूत समाज पर आरोप लगाए हैं।
नमस्ते, प्रणाम। और जितने भी हमें प्यार करने वाले लोग हैं, सुनने वाले लोग हैं, सबसे दिल से एक प्रार्थना है। एक बात सिर्फ कहना चाहता हूं, मैं थोड़ी देर के लिए लाइव आया हूं। परेशानी ठीक है मेरी है, कुछ कला क्षेत्र में परेशानी है, मुझे बहुत सारी चीजों का सामना करना पड़ता है। वन मिनट, फिफ्टीन मिनट। लेकिन समस्या ये है कि कुछ दिन पहले मेरे अपनों ने किसी को लाइव में थप्पड़ मार दिया था। उसके लिए पूरे राजपूत समाज को यह लगा था कि पूरे राजपूत समाज को थप्पड़ मारा गया है। कुछ राजपूत समाज, पूरे नहीं, कुछ थे, कुछ उसमें से कलाकार बंधु भी थे कि उनके सपोर्ट के लिए बाय रोड मुंबई से चल के और जाके कि हाँ राजपूत समाज को मारा गया है, हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। फिर से वही काम मेरे साथ हुआ है, फिर से मेरे बेटी को टारगेट किया गया है, फिर से उसके नाम को, उसको फोटो को लगाकर गाना गाया गया है। मैं उस राजपूत समाज से यही पूछना चाहता हूं कि आप लोग गलत को हमेशा ऐसा ही सपोर्ट करोगे? हमारे लिए सब लोग, देखिए, कुछ लोग कहते हैं कि जाति बात करता हूं मैं। जब मेरे मेरी फैमिली की मैटर पे कुछ चीजें आती है तो क्यों चुप हो जाता है सारे के सारे लोग?
क्यों चुप हो जाते हैं? वहां आपका समाज नहीं समझ में आता है, हैं? अब मुझे क्या करना चाहिए? फिर से मेरे बेटी को टारगेट किया गया है, फिर से मेरी बेटी का नाम और फोटो लगाकर गाना गाया गया है। तो मैं उस राजपूत समाज से पूछना चाहता हूं, जो लोग हथियार लेकर खेसारी को ढूंढ रहे थे, कहां हैं आप लोग अब? हैं? क्यों किसी को मजबूर कि, क्यों किसी पिता को मजबूर कर रहे हैं?
देखा आपने कैसे खेसारी का दर्द छलक रहा है। आपको बता दें, बीते दिनों खेसारी का ऐसा ही एक वीडियो सामने आया था जिसमें उन्होंने कहा था कि राजपूत समाज के कुछ लोग हैं जो उन्हें बर्बाद करने की योजना बना रहे हैं। आपको बता दें, khesari lal yadav बीते दिनों अपने 200 गानों के डिलीट होने के बाद भी चर्चा में बने हुए थे, जिसके बाद अब उनका ये आरोप भी काफी सुर्खियों में है। अब देखना ये है कि क्या राजपूत समाज की ओर से कोई जवाब आता है या khesari lal के यह आरोप पहले की ही तरह आरोप ही बनकर रह जाते हैं।
InKhabar चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन।